जय हिंद, मेरा नाम है रवि, आपका स्वागत करता हूं Arthvardhan चैनल में। HDFC Mutual Fund अपना एक नया nfo लॉन्च करने जा रहा है, जो कि HDFC NIFTY Midcap 150 ETF। ये nfo 30 जनवरी को ओपन हो जाएगा और 9 फरवरी को क्लोज हो जाएगा। ETF के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल रहता है, इसमें कभी लिक्विडिटी की कमी नहीं होती है और ये हमेशा वेल डाइवर्सिफाइड रहता है। अगर आपके पास डीमैट अकाउंट नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अगर हम इस ETF की बात करें तो ये मेनली मिड कैप सेक्शन में इन्वेस्टमेंट करने वाला है। यहाँ पर इस ETF के अंदर मिड कैप के 150 स्टॉक्स को शामिल किया जाएगा। 150 स्टॉक्स होने के कारण ये ऑलरेडी वेल डाइवर्सिफाइड रहने वाला है। इस ETF के अंदर कौन से कौन से टॉप 10 स्टॉक्स रहने वाले हैं वो आप यहाँ पर अपने स्क्रीन में देख सकते हैं। ये स्टॉक्स होंगे ट्रेंट लिमिटेड, जिसका वेटेज रहेगा 1.84 percentage, AU small financial bank जिसका वेटेज रहेगा 1.69 percent, Varun beverages limited 1.63 percent, tube investments of India 1.61 percent, Page Industries 1.59 percent, India hotels 1.58 percent, Federal Bank 1.47 percent, Shriram transport finance company 1.45 percent, Tata Elxsi 1.36 percent और टीवीएस मोटर्स जिसका वेटेज रहने वाला है इस ETF के अंदर 1.36 परसेंट। अगर हम इस ETF के हिस्टोरिकल रिटर्न्स की बात करें तो हमें यहाँ पर इस ETF का जो बेंचमार्क इंडेक्स है इसने किस तरीके से परफॉर्म किया है उसके बारे में हमको पता होना चाहिए। अगर इस बेंचमार्क को हम कंसिडर करें तो इस बेंचमार्क इंडेक्स ने फर्स्ट अगस्त 2006 से लेके अभी तक के समय में अराउंड 15.6% CAGR के हिसाब से रिटर्न दिया है। अगर हमने 1 लाख रुपए फर्स्ट अगस्त 2006 को इन्वेस्टमेंट किया होता तो आज हमारा वैल्यू होता 10.8 लाख रुपीस। ये nfo 10 जनवरी को ओपन हो जाएगा और 9 फरवरी को क्लोज हो जाएगा। इस फंड का बेंचमार्क रहेगा निफ्टी मिड कैप 150 इंडेक्स और इस फंड का एग्जिट लोड आपका जो डीमैट अकाउंट का चार्जेस रहने वाला है वही रहने वाला है। अगर आपको इस ETF के अंदर इन्वेस्टमेंट स्टार्ट करना है तो आप मिनिमम 500 रुपीज़ AMC के साइड से इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं। जबकि अगर आपको डीमैट अकाउंट के थ्रू इन्वेस्टमेंट करना है तो मात्र 1 यूनिट परचेस करके भी आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। इस फंड के asset allocaion की बात करें तो यहाँ पर इक्विटी पोर्शन में 95% से लेके 100% जितना asset allocaion रहने वाला है, जबकि डेट पोर्शन में यहाँ पर मिनिमम 0% से लेके 5% जितना asset allocaion रहने वाला है। यहाँ पर डेट में इन्वेस्टमेंट लिक्विडिटी को मेंटेन करने के लिए किया जाता है। अब मेरा क्या मानना है इस ETF के बारे में वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो बेशक आप इस फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट करना स्टार्ट कर सकते हैं। ये सभी प्रकार के इन्वेस्टर्स के लिए सूटेबल रहेगा। अगर आपको अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई करना है तो इस ETF में इन्वेस्टमेंट करके आप अपने पोर्टफोलियो को डाइवर्सिफाई कर पाओगे।
अगर आपको इस ETF के अंदर इन्वेस्टमेंट करना है तो आपके पास एक डीमैट अकाउंट होना ज़रूरी है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है, यहाँ से आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हैं। अगर आपको इन्वेस्टमेंट के रिगार्डिंग किसी भी तरीके का क्वेश्चन है तो आप हमें यहाँ पर Telegram, Twitter और Instagram पर फॉलो करके अपने क्वेश्चंस को पूछ सकते हैं। होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करो, शेयर करो और सब्सक्राइब करो। Thank you.